सो, दोस्तों क्या आप भी अपने google play store से जब भी दोस्तों आप creator studio को डाउनलोड करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर लिखा रहता है this app is not available for device because it was made for an older version of android. तो दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करें। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर अगर हम उसे ओपन करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ इस तरह से लिखा आता है सेक्शन एक्सपायर और कुछ इस तरह से यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रही है, तो ये प्रॉब्लम अगर आपको आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक आपको ज़रूर देखना है। अगर मेरे भाई ये वीडियो लास्ट तक आप देखते हैं तो आसानी तरीके से इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर एक वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको आ जाना है हमारे टेलीग्राम के ऊपर। दोस्तों जैसे आप टेलीग्राम के ऊपर आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है अनुराग कुशवाहा और यहाँ पर आपको उसको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। या फिर दोस्तों इसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्टली आप वहाँ से इसे ज्वाइन कर सकते हैं और आज यहीं आपको आना है और नीचे आपको मिल जाएगा लिंक, ठीक है। नए creator studio का यहाँ पर आपको मिल जाएगा लिंक। तो दोस्तों यहाँ से सीधे आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से अब आप डाउनलोड करेंगे तो दोस्तों कोई भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। अगर दोस्तों आप play store से डाउनलोड करेंगे या अदर से डाउनलोड करेंगे तो दोस्तों इस तरह की आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हमारे टेलीग्राम के अंदर आना है और यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा इसका, तो यहाँ से आप सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप अपनी इसमें आईडी पासवर्ड को लॉगिन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपका creator studio जो है वह जैसे आपका पहला था वैसे हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरह से जो इसका है वो न्यू वर्जन का है, कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर इंटरफेस शो करेगा। तो गाइज इस तरीके से यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। ये वाला आपको जो है डाउनलोड नहीं करना है, ठीक है, इंस्टॉल कर देना है। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पे पहली बार हो सब्सक्राइब।